इस वीडियो को देखने के बाद ये कंफर्म है कि आप कभी साइबर कैफे की तरफ नहीं जाएंगे सहारा इंडिया के फॉर्म को फिल करने के लिए, ठीक है। जब स्टार्टिंग में जब सहारा इंडिया पोर्टल लॉन्च हुआ था तो उस टाइम पे क्या हुआ था, जो देखो जिसको देखो वो साइबर कैफे जाता था फॉर्म फिल करने के लिए, सहारा से पैसे रिटर्न लेने के लिए, ठीक। अगर आप गांव देहात से हैं, आप टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए नहीं हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। क्यों? जब स्टार्टिंग में जब सहारा इंडिया पोर्टल लॉन्च हुआ था तो उस टाइम पे क्या हुआ था, जो देखो जिसको देखो वो साइबर कैफे जाता था फॉर्म फिल करने के लिए, सहारा से पैसे रिटर्न लेने के लिए, ठीक। बट होता क्या था, वहाँ पे घंटों लाइन लगती थी। उसके बाद क्या होता था कि आपको पंद्रह सौ रुपये, दो हज़ार रुपये या हज़ार रुपये देने पड़ते थे, है कि नहीं, फॉर्म फिल करवाने के लिए, रजिस्ट्रेशन करने के लिए। बोलिए, ऐसा नहीं होता था? होता था ना। तो इसी चीज़ को आपने पहली बार तो एक्सपीरियंस कर लिया, आपने भर भी दिया फॉर्म, ठीक है, पैसे दे दिए। अब क्या हो रहा है कि बाद में पता चला कि सहारा इंडिया पोर्टल से सिर्फ दस हज़ार रुपये आएंगे, only ten thousand rupees, okay. अब ये भी ठीक है, चलिए कोई बात नहीं, ये तो पता चला कि दस हज़ार ही आने वाले हैं। लेकिन एक नया खेल स्टार्ट हो गया कि फॉर्म रिजेक्शन स्टार्ट हो गए थे। किसी भी कारण से रिजेक्शन, बहुत सारे कारण उसमें बताए गए थे कि ये रीजन है, इस वजह से रिजेक्शन हो रहा है, इस वजह से हो रहा है, बहुत सारी चीज़ें थी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें तो हो गई, लेकिन अब क्या हुआ कि फॉर्म रिजेक्ट तो हो गया, पहली बार आपने पंद्रह सौ रुपये दे दिए होंगे, पंद्रह सौ रुपये आपने दे दिए होंगे। उसके बाद जब फॉर्म रिजेक्ट हुआ तो आपको दोबारा से फॉर्म अप्लाई करने के लिए बोला गया, उसमें भी आपको फिर से पंद्रह सौ रुपये देने पड़े होंगे, मे बी अगर आपने अप्लाई किया है तो, ठीक है। अगर आपने अप्लाई नहीं किया है तो हो सकता है आप अप्लाई करें, क्योंकि उसमें एक टाइम ऑफ पीरियड दिया हुआ, अगर आपका फॉर्म रिजेक्ट हो गया है और उसमें फॉर्म आपको दोबारा से फिल करने के लिए, रजिस्ट्रेशन करने के लिए, अप्लाई करने के लिए बोला गया है तो आप अपने स्मार्टफोन से भी फॉर्म को फिल कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल स्टेप्स हैं, जिसको लोगों ने बहुत बड़ा पहाड़ बना के रखा हुआ था, ऐसा कुछ नहीं है। मैं आपको दिखाता हूँ, एक लाइव फॉर्म फिल करके दिखाऊंगा आज इसी वक्त इसी वीडियो में कि फॉर्म फिल करते टाइम पे क्या क्या चीज़ें करनी होती हैं और, और किस तरीके से फॉर्म फिल होने के बाद क्या क्या मैसेजेस आते हैं, ठीक है। चलिए अब स्टार्ट करते हैं और बड़े ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो को देखने के बाद ये कंफर्म है कि आप कभी साइबर कैफे की तरफ नहीं जाएंगे सहारा इंडिया के फॉर्म को फिल करने के लिए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, गूगल क्रोम को ओपन कर लेता हूँ। <clears throat> मैंने क्या किया, गूगल क्रोम को ओपन किया, ठीक है। ओपन करना है, आप भी अपने गूगल क्रोम को ओपन करेंगे अपने मोबाइल के अंदर। उसमें ओपन करने के बाद आपको टाइप क्या करना है, C R C S Sahara refund portal, ये टाइप कर दीजिएगा, लिंक ओपन हो जाएगा, ठीक है। वेबसाइट ओपन हो जाएगी। फर्स्ट लिंक को या सेकंड लिंक को आप ओपन कर सकते हैं। क्लिक करेंगे, ये जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो ये आपका होम पेज ओपन हो गया, जैसे कि आप देख रहे हैं स्क्रीन के अंदर, ठीक है। जो ये देख रहे हैं ये सारी चीजें, ये सब, ये पूरा जो पीछे पीछे चल रहा है ना, ये पूरा फॉर्म फिल करने का तरीका ही है, मैं आपको करके दिखा रहा हूँ। उसके बाद जब ये फॉर्म ओपन होगा तो ये आपका होम पेज होगा वेबसाइट का, ठीक है। होम पेज पे आने के बाद यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं, जैसे कि जमा करता पंजीकरण है, जमा करता लॉगिन है। अब इन दोनों डिफरेंस क्या, आप पहली बार अगर फॉर्म फिल कर रहे हैं तो जमा करता पंजीकरण को यूज करेंगे, आप दूसरी बार फॉर्म फिल कर रहे हैं तो लॉगिन को यूज करेंगे। क्लियर हो गया। सुप्रीम कोर्ट माननीय सुप्रीम कोर्ट का आदेश क्या था, अगर पढ़ना चाहते हो तो पढ़ सकते हैं, हिंदी में लिखा हुआ है सारा कुछ। आवेदन कैसे करें इसके स्टेप्स भी लिखे हुए हैं यहाँ पर, बहुत सारे लोग फिर भी नहीं कर पाए थे। सामान्य प्रश्न है, नॉर्मल जो जनरल क्वेश्चंस होते हैं उसके क्वेश्चन आंसर्स हैं, ठीक है। अब चलिए नीचे आते हैं। मैंने क्या किया, जमाकर्ता पंजीकरण पे क्लिक किया। <clears throat> Click करने के बाद आपको आधार का चार डिजिट का नंबर डालना है, लास्ट वाला, ठीक है, अपने आधार डिजिट का, आधार नंबर का, ठीक है। उसके बाद नीचे आपको मोबाइल नंबर डालना है, कौन सा है जो आपके आधार के साथ लिंक हो, अगर लिंक नहीं है तो लिंक करवा लीजिएगा, ठीक है। <clears throat> हाँ, ये ध्यान रखिएगा, किसी और नंबर को डाल के कोशिश करेंगे तो यहाँ मैसेज आ जाएगा नंबर अमान्य है, ओके। तो आपको वही नंबर डालना है जो आपके आधार के साथ लिंक हो। जैसे आप आधार नंबर डाल के लिंक मेंशन कर देंगे जो आपके आधार के साथ लिंक है नंबर, और उसके बाद यहाँ पे ओ टी पी प्राप्त करे पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल पर रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी जाएगा, उस नंबर को आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है ओ टी पी को, और यहाँ से ओ टी पी को सत्यापित कर देना है क्लिक करके, ठीक है। जैसे क्लिक करेंगे आपका डेटाबेस ओपन हो जाएगा, जैसे कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पर सारा कुछ दिखा रहा हूँ मैं। उसके बाद ये पेज ओपन होगा, सेकंड पेज, फर्स्ट पेज तो कंप्लीट हो गया। अब सेकंड टैब पे आएंगे तो उससे पहले आपको जैसे आप डेटा डालेंगे यहाँ आपको पूरा आधार डेटा का उपयोग करने के लिए जमाकर्ता की सहमति मांगेगा ये वेबसाइट, मतलब आपकी सहमति मांगेगा आपके आधार के डेटा को यूज करने के लिए, ठीक है। आपको करना क्या है, नीचे <clears throat> details दी हुई है, इसको पूरा पढ़ लीजिएगा। जैसे कि आधार पंजीकरण है, आधार सूचना सूचना साझा करना हुआ, डेटा गोपनीय और सुरक्षा के लिए जो रूल्स हैं, सहमति रद्द करना है तो क्या करना होगा, सहमति की अवधि कितनी होगी, सूचना का स्पष्टीकरण क्या है, स्पष्टीकरण स्पष्टीकरण क्या है, ये सारी चीजें करने के बाद अगले पे क्लिक करना है, यानी कि नेक्स्ट पे नीचे अगले का बटन था, ठीक है। उसके बाद ये डिटेल्स मिल जाएगी, यहाँ पे आपका पूरा नाम पूछेगा, उसके बाद जन्म की तारीख पूछेगा, ठीक है, और पिता का नाम क्या है, आधार सी सी डेट बैंक क्या है, ठीक है, ईमेल आईडी क्या है, ये सारी चीजें आपके आधार में पहले से मेंशन है, यहाँ पे सिर्फ आपको दिखा रहा है। जैसे कि आप देख रहे हैं, मैं यहाँ पे देखिए किसी और का डेटा है तो मैं कॉन्फिडेंशियल इसको रखूंगा क्योंकि आप जानते हैं ऑनलाइन में क्या होता है, ठीक है। मैं आपको स्टेप सारे बता रहा हूँ, मैं अभी सिर्फ यहाँ पे कॉन्फिडेंशियल डेटा जो है उसको मैं हाइड करके रख रहा हूँ क्योंकि आप समझ सकते हैं। डिटेल्स फिल कर देनी है। उसके बाद नेक्स्ट पे जैसे आप क्लिक करेंगे थर्ड स्टेप ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको आपकी सोसाइटी को सिलेक्ट करना होगा, कौन सी सोसाइटी आपके पासबुक के ऊपर जो सहारा की तरफ से मिला हुआ उस पासबुक के ऊपर लिखा होगा सोसाइटी, आपकी सोसाइटी में इनरोल है आपका अकाउंट, ठीक है, उस सोसाइटी को सेलेक्ट करना है। इस चार सोसाइटी यहाँ पे दी हुई टोटल चारों में से एक को सिलेक्ट कर लेना है जो आपके पासबुक पे लिखा होगा। उसके बाद सदस्यता संख्या, ये भी आपके पासबुक के फ्रंट पेज पे या फिर सेकंड पेज पे मिलेगा, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। आपको यहाँ पर फिल कर देना है, जैसे देखिए मैं यहाँ पे फिल कर देता हूँ। आ, मैंने क्या किया यहाँ पे आधार कार्ड का, सॉरी इनके पासबुक के से इनका सदस्यता मतलब मेंबरशिप नंबर जो है उसको मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ। जैसे कि ये नंबर है, ठीक है, मैंने टाइप कर दिया। उसके बाद खाता संख्या पूछ रहा है, खाता संख्या भी आपको टाइप करना है, खाता संख्या भी डाल दिया मैंने। अब आपका प्रमाण पत्र और पासबुक का नंबर, एक पासबुक का नंबर होगा, आपके पासबुक के कॉर्नर पे एक नंबर होगा, चार डिजिट का हो सकता है, पांच डिजिट का हो सकता है, अलग अलग सोसाइटी में अलग अलग नंबर्स हैं, ठीक है। आपको ये टाइप कर देना है।
पासबुक का नंबर, ठीक है, चार डिजिट का होता है। ये टाइप करने के बाद अब नेक्स्ट ऑप्शन है इसके अंदर खाता खोलने की तिथि, कौन सी डेट में आपका ये खाता खुला था ये भी आपको लिखना होगा इसके अंदर, ठीक है। अब ये कैसे मिलेगा, जो पासबुक है उसके ऊपर आपका डेट भी लिखा होगा, ओपनिंग डेट क्या है, कौन सी डेट में आपने आपने सहारा इंडिया के अंदर रजिस्ट्रेशन करवाया था, मतलब खाता खुलवाया था, उस पर डेट लिखी होगी, ठीक है। उस डेट को आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है, जैसे कि मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर रहा हूँ, हम्म सेलेक्ट मैंने ये कर लिया। उसके बाद देखिए यहाँ पे दो ऑप्शंस दिए हुए हैं नीचे, कोई आंशिक भुगतान प्राप्त हुआ है, यानी आपने जब फॉर्म अपना ये अकाउंट खुलवाया था उस टाइम के बाद कोई पैसा आपको मिला था या नहीं मिला था सहारा की तरफ से, या तो अगर मिला है तो इस पर टिक करना होगा, नहीं तो छोड़ देंगे। अगर आपने कोई सोसाइटी से कर्ज लिया है, ऋण लिया है, लोन लिया है, तो उसको भी आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। जब ये हो जाएगा तो उसके बाद नीचे देखिए चूज फाइल का ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे कौन सी फाइल अपलोड करनी है ये भी सुन लीजिए। अपने पासबुक का पहला पेज फोटो क्लिक कर लीजिएगा मोबाइल से, ठीक है, और उसी पेज को आपको यहाँ पे अपलोड कर देना है। सेलेक्ट करना है चूज फाइल, जैसे मैंने देखिए यहाँ पे सेलेक्ट किया, फाइल सेलेक्ट करने के बाद पासबुक लिखा हुआ है ना, पासबुक को मैंने सेलेक्ट किया और यहाँ से मैं क्या करूँगा, सेलेक्ट करके अपलोड करूँगा। अब मैंने क्या किया, फाइल सेलेक्ट किया और फाइल सेलेक्ट करने के बाद अब मैं क्या करता हूँ, इसको चूज फाइल पे आता हूँ। चूज फाइल पे आया, जहाँ पे मैंने फाइल रखा हुआ है उस फाइल को उठाऊंगा, फोटो मतलब आपका पासबुक का फर्स्ट कॉपी, पासबुक का पहला कॉपी फर्स्ट पेज का, ठीक है, उसको सेलेक्ट किया और यहाँ पे चूज करके सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे जो दावा जोड़े पे क्लिक करना है और ये आपकी जो कॉपी है पासबुक आपका वेबसाइट पे अपलोड हो जाएगा। जब अपलोड हो जाएगा तो उसके बाद आपको देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिला है <clears throat> next पे जैसे आप क्लिक करते हैं फोर्थ ऑप्शन आ गया यहाँ पे प्रपत्र का। इसमें करना क्या है ये भी समझ लीजिए। जब आप ये देखिए, जब आप यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे थर्ड ऑप्शन से आके फोर्थ ऑप्शन पे आ जाएंगे, तो फोर्थ ऑप्शन पे आने के बाद आपको यहाँ पे जो आपने डिटेल्स डाली होगी ना, उस डिटेल्स के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर एक फॉर्म फिल किया हुआ, सारा डेटा फिल किया हुआ आपको मिलेगा। इस फॉर्म को करना क्या है, आपको डाउनलोड के बटन पे क्लिक करना है। डाउनलोड के बटन पे क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लेना है, मोबाइल में डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। डाउनलोड होने के बाद करना क्या है, किसी भी जहाँ पे प्रिंट देता हो या फोटो स्टेट करता हो, फोटो स्टेट की दुकान पे जाके आपको करना क्या है, ये जो फॉर्म आप डाउनलोड करेंगे इस फॉर्म को आपको करना क्या है, प्रिंट आउट निकलवा लेना है। दो पेज का फॉर्म है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। दो पेज का फॉर्म है। डाउनलोड होने के बाद प्रिंट निकलवा लिया। प्रिंट निकालने के बाद उसमें दो जगह आपको साइन करना होगा और एक आपको अपनी फोटो लगानी होगी। फोटो लगाने के बाद करना क्या है, फोटो लगाने के बाद फोटो के ऊपर और फॉर्म के ऊपर एक क्रॉस साइन मारना है। क्रॉस क्रॉस साइन क्या होता है ये बता देता हूँ, अगर आपको नहीं पता है तो। पहला होगा, जैसे आपने पहले फॉर्म फिल किया होगा तो आपको पता होगा, नहीं किया है तो कोई बात नहीं, दोबारा आप कर सकते हैं। क्रॉस साइन का मतलब होता है आधा साइन आपके उस फॉर्म के ऊपर होगा और आधा साइन आपके फोटो के ऊपर होगा, अगर आप साइन करना जानते हैं तो। अगर आप साइन करना नहीं जानते हैं तो उस केस में क्या करेंगे, आप अपना अंगूठा लगाएंगे तो उसमें भी आधा अंगूठा आपके फोटो पे रहेगा और आधा आपके फॉर्म के ऊपर रहेगा, ठीक है। ये पहला स्टैम्प आपका साइन और अंगूठा हो गया लगाने का स्टैम्प। अब दूसरा है, नीचे फॉर्म के नीचे आपको दो जगह साइन करने के लिए मिलेगा, वहां पे आपको साइन कर देना है एक जगह पर, एक ऊपर आपने फोटो पे कर दिया, दूसरा आपका नीचे हो गया फॉर्म के नीचे, ठीक है। उसके बाद आपको आपके प्लेस का नाम डालना होगा, कौन सी जगह से आप इस फॉर्म को फिल कर रहे हैं, ठीक है। ये सब हो जाएगा। उसके बाद आपको मोबाइल नंबर भी डालना होगा उसके अंदर, जिस नंबर से आपका कॉन्टेक्ट हो सकता है वो नंबर, मतलब कि जो आधार से लिंक है उस नंबर को डालना होगा, उसको लिख देना है। उसके बाद उसकी फोटो एक क्लिक कर लेना है, ठीक है। जब वो फॉर्म पूरा आप कर लेंगे, साइन और फोटो लगा लेंगे, उसके बाद उसकी फोटो क्लिक करनी है। फोटो क्लिक करने के बाद क्या करना, उस फाइल को इसके अंदर इस वेबसाइट के ऊपर अपलोड कर देना है। आप चाहें तो जो आपको पासबुक की डिटेल्स मिली हुई है, पासबुक की फोटो क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। पासबुक वाले ऑलरेडी हमने डाल दिया है, फिर भी आप पासबुक की फोटो क्लिक कर लीजिए। आपकी जो स्लिप्स हैं उसकी फोटो क्लिक कर लीजिए, जितनी भी रसीद आपको मिली है पैसा जमा करने के बाद उसकी फोटो क्लिक कर लीजिए। उसके बाद इस फॉर्म की फोटो क्लिक करके इन सबको मर्ज करना है। मर्ज कैसे होगा? मर्ज का मतलब होता है जोड़ना। इसमें अपलोड करने के लिए एक फाइल बनाने के एक फाइल बनाने का सबसे आसान तरीका है, अगर आपको नहीं पता है तो आप जो वेबसाइट के बारे में थोड़ा बहुत जानता हो, ठीक है, पढ़ा लिखा थोड़ा बहुत भी हो, हल्का फुल्का भी तो चलेगा, उससे कहना है कि आपको आपके जो फॉर्म है, मतलब जो फोटो आपने क्लिक की है, इसको पी डी एफ फाइल बना के दे दे। पी डी एफ फाइल बनाने का तरीका बहुत आसान है, गूगल पे जाना है, टाइप करना है वहां पर, मैं दिखा देता हूं आपको, देखिए कैसे होता है। टाइप करना है, मैं करके दिखाता हूँ, फोटो टू पी डी एफ, इतना ही टाइप करना है, कन्वर्ट फोटो टू पी डी एफ। जब ये टाइप करेंगे तो लिंक ओपन हो जाता है, ठीक है। लिंक ओपन होने के बाद आपको करना क्या है, आपने जितनी फोटो क्लिक की हुई है उन सभी फोटो को एक साथ उस लिंक पे क्लिक करने के बाद एक पेज खुल जाएगा, उस पेज पे सेलेक्ट करने का ऑप्शन होगा, वहां पे सेलेक्ट या चूज होता है, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ अभी स्क्रीन के अंदर। सेलेक्ट करना है फोटो, सेलेक्ट पे क्लिक करेंगे आपकी पूरी फोटो की लिस्ट ओपन हो जाएगी। उसमें से आपको वही फोटो को सेलेक्ट करना है, जैसे कि आपका पेज हो गया जो आवेदन पत्र है, ठीक है। उसके बाद आपकी पेमेंट की रिसिप्ट हो गई यानी कि रसीद। उसके बाद आपके पासबुक की फोटो कॉपी, पासबुक जो आपने फोटो क्लिक किया उसकी बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। आधार, ये सारी चीज़ तो आपने डाल दी तो आधार की जरूरत नहीं पड़ती है। तो ये तीन चीज़ों को आप क्या करेंगे, एक साथ अपलोड कर देंगे। अपलोड करने के बाद वहां से जैसे सेलेक्ट करेंगे ना तो सारी चीज़ों को सेलेक्ट कर लेंगे और सेलेक्ट करने के बाद अपलोड हो जाएगा। अपलोड करने के बाद उसको क्या करेगा, वो कन्वर्ट करके एक फाइल बना देगा जिसका नाम है पी डी एफ फाइल। उस पी डी एफ फाइल को लेना है। उस पी डी एफ फाइल को लेने के बाद नीचे देखिए एक ऑप्शन दिया हुआ है पांचवें टैब के ऊपर दस्तावेज अपलोड करने का। तो यहाँ पे क्या करना है, चूज फाइल पे क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए लिखा भी हुआ है कि कृपया स्कैन और हस्ताक्षरित दावा पत्र अपलोड करने से पहले सुनिश्चित कर ले कि सभी दावे आपके द्वारा दर्ज किए सत्यापित किए गए हैं। अपलोड सबमिट करने के बाद कोई भी बदलाव नहीं कर पाएंगे या अतिरिक्त दावा नहीं कर पाएंगे, ठीक है। ये लिखा हुआ है इसके अंदर। कैसे अतिरिक्त दावा कब नहीं कर पाएंगे, जब तक आपका पहले फॉर्म का, पहले एप्लीकेशन का रिजल्ट नहीं आ जाता। रिजल्ट बोले तो पास हो गया है या फेल हो गया है, ठीक है, रिजेक्ट हो गया है या फिर पास हो गया। पास हो गया तो पैसे तो आपको मिलना ही है, और रिजेक्ट हो गया है तो उसके बाद आपको टाइम देंगे भाई एक महीने के बाद फिल करना है, जैसे कि आपने देखा होगा। तो करना क्या है, यहाँ पे चूज करने के बाद आपको अपलोड फाइल पे क्लिक करना है। अपलोड फाइल पे क्लिक करने के बाद नीचे अपलोड कर देना है। अपलोड करने के बाद जैसे ही अपलोड करेंगे इस टाइप से आपका जब जब अपलोड हो जाएगा तो ये जो आप देख रहे हैं लास्ट में, ये इस टाइप से आपको एक रिसिप्ट मिल जाएगा, ये आपने ये अपलोड किया है। ओके, ये आपने अपलोड किया है और यहाँ पे सारा कुछ दिया हुआ है, और एक आपके मोबाइल पे मैसेज भी जाएगा, ठीक है। मैसेज में भी यही सारी चीजें लिखी रहती हैं, बस वहाँ पे इंग्लिश में लिखा होगा, यहाँ पे हिंदी में लिखा होगा। क्या लिखा हुआ है मैं पढ़ के सुना देता हूँ आपको। आपका दावा दावा आवेदन संख्या, यहाँ पे देखिए मैंने संख्या को मैंने हाइड करके रखा हुआ है क्योंकि किसी और का फॉर्म है तो मैं कॉन्फिडेंशियल चीज़ों को हाइड करना ही ज़्यादा बेटर है आज के टाइम के हिसाब से। तो आप इस चीज़ को समझ लीजिए। यहाँ पर जो व्हाइट कलर का आपको दिखाई दे रहा है, सफेद रंग का, यहाँ पर एक नंबर है जो फॉर्म फिल किया उसके अगेंस्ट आपको एक रेफरेंस नंबर यहाँ से मिलता है। कौन सी डेट का है ये भी दिखा रहा है, प्राप्त हुआ हो गया है मतलब सहारा इंडिया को, ठीक है। और S C C S L को भेज दिया गया है, मतलब एक वेबसाइट है जो उसको भेज दिया गया, सी आर सी एस का सहारा इंडिया को भेज दिया गया है। अब जो तीस दिन के भीतर आपकी सिफारिश देगा, मतलब जो वेबसाइट को आपने डेटा दिया वो तीस दिन के अंदर आपकी सिफारिश भेजेगा, देगा आगे, और उसके बाद निर्णय लिया जाएगा। और एस एम एस और पोर्टल के माध्यम से आपको पंद्रह दिन के भीतर या C R C S portal पर दावा आवेदन जमा करने के पैंतालीस दिन के भीतर सूचित किया जाएगा, ठीक है। बस इतना ही होगा और कुछ नहीं है। अब यहाँ से आप बाहर आ सकते हैं, फॉर्म आपका फिल हो गया है। हाँ, एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, ये जो आप देख रहे हैं ना ये पेज, इस पेज का आप फोटो क्लिक करके प्रिंट आउट निकलवा लीजिएगा आपकी सुविधा के लिए। वैसे आपके पास मैसेज भी आएगा मोबाइल में, तो उस मैसेज को आपको सेव करके रखना है, स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिएगा जैसे भी आपको ठीक लगता है, ठीक है। बस यही था। <clears throat> और आप मुझे बताइएगा वीडियो आपको कैसी लगी है, कोई क्वेश्चन होगा तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में उस चीज़ को मेंशन कीजिएगा, मैं आपको उसका जवाब जरूर दूंगा, ठीक है। तब तक के लिए टेक केयर।